मुझे अभार विक्त करेंगे अच्छ चप्टेंगे बस एक पास मिनट का आप लोगों को यह मुनने के लिए आया हूँ कि आखरी ओवर है बाड़ा साहिब अगर इजाज़त दे तो आखरी ओवर में 36 रंग चाहिए एक बॉल पे 6-6 रंग पार के जाना चाहता हूँ मैं यहाँ पर सबसे पहले पर आप लोगों से माकी मांगने के लिए आया हूँ कि यहाँ पर आने में जो देरी हुई वैरिस्टर असदुतीन अवेसी साब इस सभा में आने वाले थे लेकिन पिछले देर महिने से लगातार 105 सभाएं वो हैदराबाद में लिये हैं और उन्हीं के महनत की वज़ए से 8 सीटे लड़ने के बाद मजलिस इतिहाद मुस्लमीन कि यहाँ पर आने में पार्टी ने साथ सीटों पर जीत हासिल की है और 119 सीटों पर लगने वाली भाठ दिया जन्ता पार्टी को सिर्फ एक स्वीट मिली ने यहाँ पर यह कहने के लिए आया हूँ कि आवास को तल्वार की जंकार बना लो जीना है तो अपनी हिम्मत को हत् सरदार बना लो जिस एक शक्स को देख कर तुम्हें बाबा सहाब की याद आए उस एक शक्स को तुम अपनी खांग का सरदार हो जो आई यहां पर आने का हमारा और भी बहुत ज्यादा इंटरेस्ट इसलिए था कि यह आर एस एस यहां पर है और हमने सोचे असर सहाब में भी सोचे थे जाएंगे और खूब बैटिंग करके आएंगे अब आप से यह कहना चाहते है कि यह सभा आज यहीं खतम नहीं हुई है बाड़ा साहिब की अगर इजासत है तो बाड़ा साहिब यह सभा को अब हम इंटर्वेल बोलेंगे तो बारा असर सहाब और बारा सहाब द्धाग से आएंगे और फिर जौब द्धा भावता Start घागे हैंगे और अगर अर्आसर सावे यह अगर सूच रहे हैं अगर आर्षस वाले यह सोच रहे हैं कि हैदरावाद की शेर्वानी नहीं आई है बहुत अच्छा हुआ वह और नहों आते तो हमारे को हमारे ही शहर म तो मैं उंको ये कहना चाहाँ गा कि जितने के लिए अकैला ही काफी हूँ। बाडा साहिब और असद सहाप की हाकीकशत को खाफ समझने वालो तुम्हारी नीद उड़ाने के लिए मैं अकैला ही काफी हूँ। मेरे भाई, मैं आप लोगों से सिर्फ इतनी इलतिजा करने के लिए आया मैं जब यहां पर आया तो यहां पर हमारे बहुत सारे नौजवान लड़के हैं वो एक नारा दे रहे थे एक ही साहिब यह नारा जब हम सुनते है तो सचा ही यह है कि हम भी चाहते है कि इस पूरे महराश्चा के अंदर अगर दलितों की पहुजनों की, मुसल्मानों की कोई आवास होगी इस महराश्चा के अंदर तो वो सिर्फ और सिर्फ बड़ा साहे वंबेकरजी की आवास होगी लेकिं आप खुद चाते हैं आप खुद अच्छी तरह से समझते है कि जब से औरंडाबाद की बंचित बहुजन आगारी की सभा हुई बड़ी कोशिशें हो रही है कि बड़ा साहेब को कैसे कमजोर किया जाए सभी लोग सभी राजवितिक पार्टियां इस शड़ियंतरों में लगी हुई है कि बंचित बहुजन आगारी M.I.M. पार्टि ये दोनों को कैसे रोका जाए इनके शड़ियंतरों इनकी साज़िशे चल रही है लेकिन आज नाकपूर की इस सरजमीन से हम एक एलान करना चाहते है 2019 के अंदर सरकार किसकी होंगी किंग कौन होंगा और किंग मेकर कौन होंगा वो सिर्फ और सिर्फ बड़ा सहे रंबेट कर दी रहेगी लेकि दोस्तों एक हकीखत भी मैं आप लोगों को बताने के लिए आया हूँ एक सचाई बताने के लिए आप लोगों को आया कि Inaटी कर सकते हैं पर नहीं हमें बहुत कुछ करने की जरूरत है या आप लोगों की जिम्मेदारी है कि आप लोग अपनी बस्कियों के अंदर अपने गषड़ें में अपने मुहर्णों में अपने शहरों में अपने गान जब किसी और की दूला कोई और बना हुआ और हमारा काम उस बाराब के अंदर जाकर नाचने का था हम सतन साल से नाच रहे हैं अब हमने तै किया है गोडी भी हमारी दूले भी हमी बनेंगे दूले भी हमी बनेंगे और नचना है नाचना है तो उन लोगों को बुलाएंगे पड़ा साहिब ने अपने भाशन के अंदर एक बात कही कि इस RSS के हेड़कॉर्टर के अंदर शस्त्र रखे जाते हैं, हत्यार रखे जाते है उनके पास बड़े-बड़े हत्यार है तो भी कोई गुना नहीं हमारे हाथ में छोटी सी लाठी के आ गई तो हम गुनेगार हो जाते हैं, बाड़ा सहाव हम एक बात कहना चाहते है हत्यार रखने वाला जरूरी नहीं है कि ताकतवर होता है मेरे भीर के वोजियों को देखो ने भीर के सेनारियों को देखो बगएर हत्यार के जिस दिन हो जाए लेकिन आज ये जो बनाया जा रहा है इस देश के अंदर आज इस देश के अंदर एक ऐसी हुकुमत है मोदी सहाथ की अगर इनके टार्गेट के ओपर कोई है तो मुसल्मानों को परेशान करो दलितों को परेशान करो ये सिर्फ इनके एजिंडे के ओपर यही है ने उनके भक्तों की तरह बस मोदी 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 के गुन गाना और भक्त भी कैसे है आप देखिए मोदी सहाब भाशन दे रहे है मित्रों आज तारीक क्या है बोलो तारीक क्या है आज तारीक क्या है कल तारीक क्या रहेगी मित्रो देखो आज तेरा कल चौदा देश आगे बढ़ रहा है देश इतने आगे बढ़ रहा है और जितने भक्त है मोदी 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 बस इसी उसके अंदर लगे है लेकि हम एक बात कहना चाते हैं हम कई सालों से खामोश है अब हमें दबाने की कोशिश ना करना जो बाड़ा सहाव अंबेकर जी ने तो मिशन को अपने हाथ में लिया है उस मिशन को अगर कहीं दबाने की कोशिश करेंगे तो मोदी सहाव नाटपूर की इस जमीन और लाखों की इस संख्या लाखों के दलित मुस्लिम बहुजनों की तरफ से एका बात हम आपको बोल लेते है आप दो हजान चौदा से पहले क्या थे चाए वाला चाए वाला ये जन्ता अगर किसी चाए वाले को प्रधान मंत्री बना सकती है और अगर आपके समझ रहे कि मैं अब जिन्दगी भर के लिए प्रधान मंत्री बन गया हूँ तो मोदी जी दो हजार उनीस के बाद नागपूर के रेले स्टेशन पे बड़ा सहे वाम्रेट कर जी फ्रेट में सफर कर रहे है और प्रुशे से नावाद आ रही है जालो, बाद सहे जैसे ही पलट के देखते है जाय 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 ये सरकार कौन चला रहा सिस देव लोग चला रहे एक मोधी सहाब चला रहे एक अमिशा सहाब चला रहे अमिशा को मैं आदा किन रहा हूँ देवी लोग चला रहे है अब ये है कि अगर एक चाहे वाला प्रधान मंत्री बन जाता है तो उसके जहन में क्या चलता है तो किसी को नौकरी मिली बेरोजगारी खतम हुई कलप्शंग खतम हुआ तो प्राधान मंत्री क्या बोल रहे रोजगार ने मिला तो क्या तलो बोल रहे प्राधान मंत्री प्राधान मंत्री जो चाय वाला है उसकी सोच पकोड़े के हद तक ही रहेगी अब 2019 के बाद जब सरकार चले जाएगी तो हम रोजगार देंगे प्रधान मंत्री को इसका हमिशा बोलेंगे फिर मैं क्या करूँ तो पकोड़े, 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 पकोड़े मेरे भाई, आज इस मुल्क के जो हालात है आप अच्छी तरह से समझते है और जब तक हम लोग एक ताख़त बनकर खड़े नहीं रहते है हमें मालूम है कि जमीनी हकीकत ये है की बाड़ा साहिब को कमजूर करने के लिए कैसी कैसी ताख़तیں आज पूरी एक साथ मिलकर आ रही है शेसेना भारतिय जंता पार्जी सोच रही है कि अगर कॉंग्रेस राश्ट वादी आजाए चलेगा राश्ट वादी और कॉंग्रेस आले सोच रहे है कि भाजर जीट जाए चलेगा शेसे ना जीट जाए चलेगा लेकिन ये चारों के चारों प्रमुक पार्टियां ये सोच रहे कि अगर बाड़ा साहब अगर एक ताख़त बन कर खड़े रहे तो बहुत सारों की दुकाने और धंदे बंद होने वाजे है इसी लिए आज सादिशें हो रही है कि बाड़ा साहब को कैसे कमजोर किया जाए अब हमारी और आप की जिम्मेदारी है दोस्तों ये मुल्क आज एक ऐसे चारा है कि उपर आकर खड़ा हो गया है कि जहां पर हम अपनी बात करते है हम मुसल्मानों की बात करते है तो हम आपको एक बात बताना चाहते है हम इनसाफ मांग कर हम इनसाफ मांग कर देश द्रोही हो गए वो खत्ले आम करके मुख्य मंत्री और प्रधान मंत्री हो गए हमने अपना हख मांगा तो हम फसादी हो गए पिस सरकार की नजर में ये माओ वादी हो गए हमारी मस्ज़िद तोड़कर वो अब भी देश भक्त है हम सिर्फ उर्दू बोलकर आतंक वादी हो गए मेरे भाई कितने सालों तक कितने सालों तक हम अपने आप को यूही कोस्ते रहेंगे मैं एक बात अपनी सभाओं के अंदर कहता हूँ अगर सत्तर सालों के अंदर अगर दलितों की मुसल्मानों की अगर ताखत नहीं तयार हुई है अगर हमने अपनी राज में तेक ताखत नहीं तैयार किये है तो एक बात मैं कहना चाहूंगा सची है लेकिन कड़वी बात है कि कभी भी दलीतों को और मुसल्मानों को गैरों नहीं हराया है दलीतों को और मुसल्मानों को हमेशा दलीतों नहीं और मुसल्मानों नहीं हराया है ये सचा ही है कि हर एलेक्शन के वक्त ऐसे ऐसे ने ने नेता तयार होंगे जो मुसल्मानों के अंदर दरीतों के अंदर इनका क्राम यही है कि कैसे इस समाज को बाटा जाए, इस समाज को तोड़ा जाए, इस समाज को बिखेरा जाए, खरीदा जाए ताके आपका वोट जब बढ़ता है तो सत्ता में कोई और जाकर बैठता है लेकिन अब हमने एक बात तै कर ली है और आपको भी ये बात तै करना है अगर बाबा सहाब अम्बेत कर जी को मानने वाले है तो इस सभा में निकलने से पहले ये द्रेड निश्चे करना मंचित बहुजन अगारी जब से बनी है मेरे लिए बाबा सहे बहुत फिकर है क्योंकि जो नेता आता है वो कहता है अतमी चुनाव लाणाव मला टिकित पही देग लोग आपस में ही एक दूसरे को भावी अंदार बोल के बुनाना शुरू कर दिये मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ अगर बाबा सहर ने अगर किसी सड़क चलते हुए आदमी से ये कहा कि अब बन्चित बहुजन अगारी का टिकित उस सड़क चलते हुए आदमी को दिया जाएगा तो पूरी समाज की जिम्मेदारी रही चाहिए बाबास्शार नम्वेक listening करे नाला लगाना और उसके पीछे करे रहना नहरा हकीखत यहीं है कि हम लोग टिकिटों के नाम के उपर सभ्ता आसिर arm के के नाम के उपर हम लोग बढ़ते हैं लगते हैं और हकीखत में यह होता है कि ना हम लोग पार्लिमेंट तक पहुँच पा रहे ना एसेमलियों तक पहुँच पा रहे हमारी इताख़त कहा है तो हम इस तरह की सभाएं ले रहे हैं लेकिन अब हमने टैक किया है कि बेरिश्टर असदुदीन अवेसी सहाब हमारे पार्टी के लीडर पिसले कई सालों से अकेले पार्लिमेंट में हमारी पार्टी की तरफ से जाते थे लेकिन हम आपकी तरफ से एक जबान दे कर जाना चाहते है कि 2019 के अंदर बेरिश्टर असदुदीन अवेसी सहाब अकेले पार्लिमेंट में नहीं जाएंगे सकते हैं, सिर्फ जरुत हैं, तो हमें एक ताखत बनकर खड़े रहने की, मैं आप लोगों से हाद जोड कर बिंती करने के लिए आया हूँ, कई सालों के बाद एक मौका ऐसा आया है, कि जहां पर हमें सोचना चाहिए, कि अभी नहीं, तो कभी नहीं, ये सोचना है, एक ऐसा मैं उन नौजवानों से अपील करना चाहूँगा, उन नौजवानों को ये कहना चाहूँगा, अक्सर मैं जब बोलने के लिए खड़ा रहता हूँ, तो एलेक्शन कमिशन का या पुलीस का एक कैमरा मेरे सामने ऐसा आ जाता है, बश्ता कुछ भड़काओं बोलने वाले है ये सोचते हैं कि अब हमाने वाले हैं कुछ बोलेंगे, लेकि